Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे Kiru hydro electric project case के बारे में। Jammu कश्मीर के किरू हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट से जुड़े भ्रष्टाचार के मामले में CBI ने हाल ही में 30 से ज्यादा ठिकानों पर छापेमारी की है। सबसे पहले हम देखेंगे कि ये मामला क्या है। CBI ने इस मामले में Jammu कश्मीर के पूर्व राज्यपाल styapal malik के दिल्ली स्थित आवास की भी तलाशी ली है। Jammu कश्मीर के पूर्व राज्यपाल styapal malik द्वारा इस प्रोजेक्ट में भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाया गया था। styapal malik 23 अगस्त 2018 से 30 अक्टूबर 2019 के बीच Jammu कश्मीर के राज्यपाल रहे थे। styapal malik ने दावा किया था कि उन्हें दो फाइलों को मंजूरी देने के लिए 300 करोड़ रुपए की रिश्वत की पेशकश की गई थी। मामला दर्ज करने के बाद CBI ने 10 स्थानों पर और जून 2022 में 16 स्थानों पर तलाशी ली थी। CBI ने साल 2023 में मई में भी 12 स्थानों पर तलाशी ली थी। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि किरू हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट क्या है। Kiru hydro electric project Bharat के Jammu कश्मीर राज्य में चिनाब नदी पर स्थित एक रन ऑफ द रिवर पन बिजली परियोजना है। ये परियोजना 624 मेगावाट बिजली उत्पादन क्षमता के साथ Jammu कश्मीर राज्य की बिजली जरूरतों को पूरा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। इस परियोजना का निर्माण कार्य अभी प्रगति पे है। इसके साल 2025 में पूरा होने की उम्मीद है। इस परियोजना से राज्य के दूर दराज के इलाकों में बिजली पहुंच में मदद मिलेगी, वहीं रोजगार के तमाम अवसर भी पैदा होंगे। ये राज्य के आर्थिक विकास में योगदान भी देगा। Kiru hydro electric project Jammu और कश्मीर राज्य के लिए एक महत्वपूर्ण परियोजना है। यह परियोजना राज्य की बिजली जरूरतों को पूरा करने और उनके आर्थिक विकास में योगदान देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। किरू एक जल विद्युत परियोजना है। परियोजना की अनुमानित लागत जो है चार हजार दो सौ पिचासी करोड़ है। इस चिनाब वैली पावर प्रोजेक्ट में पावर ट्रेडिंग कॉरपोरेशन की दो फीसदी हिस्सेदारी भी है। वहीं Jammu कश्मीर सरकार की पैंतालीस फीसदी और एनएचपीसी की हिस्सेदारी इक्यावन प्रतिशत है। Kiru hydro electric project Bharat की सबसे महंगी पन बिजली परियोजनाओं में से एक है। Kiru hydro electric project Bharat सरकार और Jammu कश्मीर राज्य सरकार द्वारा संयुक्त रूप से बनाया जा रहा है। वर्तमान केस में CBI की अब तक की जांच में क्या हुआ है, तो CBI के केस के अनुसार करीब 2200 करोड़ रुपए का सिविल वर्क का ठेका इस प्रोजेक्ट के लिए एक निजी कंपनी को 2019 में दिया गया था। इसमें ये आरोप है कि किरू परियोजना से संबंधित सिविल कार्यों के आवंटन में ई टेंडरिंग के संबंध में दिशा निर्देशों का पालन नहीं किया गया है। ये भी आरोप लगाया गया है कि चिनाब वैली पावर प्रोजेक्ट की सैंतालीसवीं बैठक में फैसला लिया गया था कि रिवर्स नीलामी के साथ ई टेंडरिंग के जरिए फिर से कॉन्ट्रैक्ट आवंटित किया जाएगा, लेकिन इसे लागू नहीं किया गया। एजेंसी ने Chenab valley power project limited के पूर्व अध्यक्ष नवीन कुमार चौधरी और अन्य पूर्व अधिकारियों में एम एस बाबू, एम के मित्तल और अरुण कुमार मिश्रा और पटेल पर मामला दर्ज किया है। 300 करोड़ की रिश्वत की पेशकश की अगर बात करें तो styapal malik ने कहा था कि जब वो Jammu कश्मीर के गवर्नर थे तो उन्हें कुछ प्रोजेक्ट के लिए 300 करोड़ रुपए रिश्वत के तौर पर देने की पेशकश की गई थी। उन्होंने बताया था कि दो फाइलों को पास करने के बदले में मुझे ये रकम दी गई थी। मलिक ने अपने बयान में कहा था कि मेरे सचिवों ने बताया कि इसमें बड़ा घोटाला है, ऐसे में मैंने इन फाइलों को पास करने से इनकार कर दिया और कहा कि मैं कुछ कुर्ते पजामों के साथ यहाँ आया था और उन्हीं को लेकर वापस चला जाऊंगा। अब हम बात करेंगे चिनाब नदी के बारे में। चिनाब नदी भारत के हिमाचल प्रदेश के लाहौल और स्पीति जिले के ऊपरी हिमालय में टांडी में चंद्रा और भागा नदियों के संगम से बनती है। इसकी ऊपरी पहुंच में इसे चंद्रभागा नाम से जाना जाता है। यह सिंधु नदी की एक सहायक नदी है। यह Jammu और कश्मीर के Jammu क्षेत्र से होकर पंजाब, पाकिस्तान के मैदानी इलाकों में बहती है। चिनाब का पानी भारत और पाकिस्तान द्वारा सिंधु जल समझौते की शर्तों के अनुसार साझा किया जाता है। यह Jammu और कश्मीर के Jammu क्षेत्र से होकर पंजाब के मैदानी इलाकों में बहती है। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.